स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में और इस वीडियो में हम प्रियम्बल के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले प्रियम्बल के ऊपर बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs की वीडियो आ चुकी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो उसको ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। बहुत सारी वीडियोज़ आ चुकी हैं तो आपके रिवीजन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो रिवीजन करते जाइएगा, लगातार क्वेश्चन को देखते रहिएगा। रिवीजन भी नहीं कर रहे हैं तो लगातार क्वेश्चन की सिर्फ आप वीडियोज़ देखते भी रहेंगे, सुनते भी रहेंगे, तो आपके क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन आपके मेमोराइज हो जाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन आपके रिवाइज हो जाएंगे। गाइस बताना चाहूँगा कि अगर आपने let's crack it with Abhishek Gupta का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और let's crack it with Abhishek Gupta का free telegram channel भी है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको भी जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। सारे अपडेट्स यहीं पे आते हैं। तो पिछली वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ तक डिस्कस कर चुके थे, इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से कंटिन्यू करते हैं आगे। तो छब्बीसवां सवाल कहता है कि what is the preamble described as, यानी प्रस्तावना को किस रूप में वर्णित किया गया है। एक जस्टिसिएबल सेक्शन है, यानी कि न्यायोचित है, यानी कि अगर इसको, इसको पालन नहीं होगा तो क्या आप कोर्ट में जा सकते हैं। समरी ऑफ the constitution, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन की समरी है, यानी संविधान का सारांश है। क्या ये सोल है कॉन्स्टिट्यूशन का, यानी संविधान की आत्मा है, या पार्ट है फंडामेंटल राइट्स का, यानी कि मौलिक अधिकारों का एक भाग है। तो ये सोल है कॉन्स्टिट्यूशन की, संविधान की जो आत्मा है वो एक प्रियम्बल है। फिर क्वेश्चन नंबर 27 कहता है the preamble was amended by which constitutional amendment. तो प्रस्तावना को किस संविधान संशोधन द्वारा संशोधन किया गया था? तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 जब हुआ था उसके द्वारा ही इसको अमेंड किया गया था। तो बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 28 की what is the significance of the word sovereign. Sovereign संप्रभु शब्द का महत्व क्या है? तो संप्रभु शब्द का महत्व क्या है? पहला ऑप्शन कहता है कि India is governed by foreign powers, यानी कि भारत विदेशी शक्तियों द्वारा शासित होगा। India is free to conduct its affairs both internally and externally, तो यानी कि भारत अपने मामलों को आंतरिक और बाह्य दोनों तरह से संचालित करने के लिए स्वतंत्र है। Sovereignty is limited to state governments, यानी कि जो संप्रभुता है क्या राज्य सरकारों तक सीमित है। और sovereignty is delegated to individuals, यानी कि संप्रभुता व्यक्तियों को सौंपी गई है। तो उसका जो मोस्ट प्रोबेबल सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी कि इंडिया जो है वो किसी भी तरह के अफेयर्स हों, चाहे इंटरनल अफेयर्स हों चाहे एक्सटर्नल अफेयर्स हों, सभी के लिए वो आज़ाद है, इंडिपेंडेंट है, खुद से डिसीजन ले सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ आता है कि what does the term socialist signify in the preamble. तो अब समाजवादी शब्द, जैसे इस तरह से हमने अभी पढ़ा कि सोवरन शब्द का क्या मतलब है, इसी प्रकार से देखते हैं कि समाजवादी शब्द जो है, सोशलिस्ट शब्द जो है, इसका क्या मतलब है। तो पहला ऑप्शन कहता है कि स्टेट ऑनरशिप होगी ऑफ ऑल रिसोर्सेज, यानी कि सभी संसाधनों पर राज्य का स्वामित्व होगा क्या। Equal distribution of wealth and reduction of inequality, धन का समान वितरण होगा और असमानता में कमी आएगी। Complete elimination of private property, निजी संपत्ति का पूर्ण तरह उन्मूलन हो जाएगा।
या privileged access for the wealthy, धनी लोगों के लिए विशेषाधिकार एक प्राप्त होंगे। क्या इस तरह से है क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। यह है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, यानी कि धन का समान वितरण होना चाहिए और असमानता जो है समाज में वो धीरे धीरे कम हो। ये भारत के सोशलिस्ट का मतलब या सोशलिज्म का मतलब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी कि what is meant by secular in the Indian preamble. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में जो सोवरन हमने देख लिया, सोशलिस्ट देख लिया, उसके बाद जो सेक्युलर शब्द आता है, धर्मनिरपेक्ष आता है, इसका क्या अर्थ होगा? तो पहला आता है ऑप्शन थियोक्रेटिक गवर्नेंस, यानी कि धर्मतंत्रीय शासन, जैसे कि ईरान एक अपना अपना देश है, वो एक थियोक्रेटिक कंट्री है। फिर दूसरा आता है कि state has no religion and treats all religions equally, राज्य का कोई धर्म नहीं है और वह सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करता है। State is subordinate to religious institutions, राज्य धार्मिक संस्थाओं के अधीन है क्या? और डी है promotion of one dominant religion, एक प्रमुख धर्म को बढ़ावा देना। नहीं, भारत ऐसा नहीं है। भारत ऐसा है कि स्टेट का अपना कोई रिलीजन नहीं है और वो सभी धर्मों को समान रूप से देखता है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट आता है कि which word in the preamble indicates that India has no monarchy. तो प्रस्तावना में ऐसा कौन सा शब्द है जो यह दर्शाता है कि भारत में कोई राजतंत्र नहीं है? तो क्यों? क्योंकि नहीं है, क्योंकि भारत एक रिपब्लिक है, है ना, गणतंत्र है। हमारे यहाँ जो सुप्रीम पर्सन है, सबसे बड़ी पोस्ट किसकी है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की। वो एक नॉर्मल कोई भी भारतीय, आम भारतीय बन सकता है। कुछ शर्तें हैं उसमें, वो शर्तें फुलफिल करेगा, जैसे पैंतीस साल से उम्र ज़्यादा हो, भारत का नागरिक हो, ऐसे कई सारे उसमें पैरामीटर्स हैं। अगर वो उनको फुलफिल कर रहा है तो वो भारत का राष्ट्रपति बन सकता है। तो रिपब्लिक इसमें का आंसर होना चाहिए। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि what does fraternity mean in the preamble. तो बंधुत्व का क्या अर्थ है? तो ब्रदरहुड अमंग ऑल सिटीजन्स, सभी नागरिकों के बीच भाईचारा होना चाहिए क्या? स्पेशल राइट्स फॉर माइनॉरिटीज़, अल्पसंख्यकों के लिए कोई विशेष अधिकार। इक्वल ट्रीटमेंट ऑफ रिलीजन्स, धर्मों के समान व्यवहार का एक समान व्यवहार हो। यूनिटी इन डाइवर्सिटी, विविधता में एकता। तो जो फ्रेटर्निटी है इसका मतलब है कि ब्रदरहुड अमंग ऑल सिटीजन्स, तो सभी लोगों में एक बंधुत्व, एक भाईचारे की बात हो, उसी के लिए फ्रेटर्निटी शब्द को प्रियम्बल में रखा गया है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री आता है कि what is the ultimate aim mentioned in the preamble. तो प्रस्तावना में उल्लिखित एक अंतिम उद्देश्य, अल्टीमेट एम क्या है? क्या वेलफेयर होना चाहिए माइनॉरिटीज़ का, अल्पसंख्यकों का कल्याण? मैंने यानी वो पूछा जा रहा है कि क्या ये प्रियम्बल में मेंशन्ड है। इस्टेब्लिशिंग इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व की स्थापना। क्रिएटिंग अ सोशलिस्ट स्टेट, एक समाजवादी राज्य बनाना है क्या? Becoming a global super power, वैश्विक महाशक्ति बनना है क्या? तो इनमें से क्या एक अल्टीमेट एम है जो प्रियम्बल में मेंशन्ड है? इक्वालिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आता है कि which of the following is not a type of justice mentioned in the preamble. इनमें से कौन, किस तरह का एक जस्टिस मेंशन नहीं है?
सोशल, पॉलिटिकल, रिलीजियस या इकोनॉमिक। तो इसमें से कौन से तरह का एक जो जस्टिस है वो मेंशन नहीं है? रिलीजियस जस्टिस मेंशन नहीं है। सोशियो, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, ये तीनों जो जस्टिस हैं, तीनों जो न्याय हैं इनके प्रति, इनके प्रति मिलेगा। रिलीजियस जो है उस शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है प्रियम्बल के अंदर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी फिफ्थ कि what does equality of status and opportunity imply, यानी कि स्टेटस और अपॉर्चुनिटी की इक्वालिटी यानी कि स्थिति और अवसर की समानता का अर्थ क्या है? इक्वल वोटिंग राइट्स होंगे क्या? समान मताधिकार होंगे क्या? Abolishing discrimination on all grounds, सभी आधारों पर भेदभाव को समाप्त करना। फिर नेक्स्ट आता है इकोनॉमिक पैरिटी अमंग सिटीजन्स, नागरिकों के बीच आर्थिक समानता का होना, और political rights for privileged classes only, केवल विशेषाधिकार प्राप्त वर्गों के लिए राजनीतिक अधिकार होना। इक्वालिटी ऑफ स्टेटस और अपॉर्चुनिटी का क्या मतलब है कि हम सभी ग्राउंड्स पे जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको क्या कर देंगे, ख़त्म कर देंगे, अबॉलिश कर देंगे। तो सभी आधारों पर भेदभाव को समाप्त करना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आता है कि which objective of the preamble ensures protection of individual freedoms. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स क्या कह रहा है कि इंडिविजुअल फ्रीडम्स को अगर हम देखें तो कौन सा उद्देश्य ऐसा है प्रस्तावना का जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा को सुनिश्चित करता है? क्या वो जस्टिस है, लिबर्टी है, इक्वालिटी है, इंटीग्रिटी है, यानी कि न्याय, स्वतंत्रता, समानता और अखंडता। तो लिबर्टी, लिबर्टी अपने आप में एक चीज़ है कि आपको, आपको, आपके पास लिबर्टी है कि भारत में आप कहीं भी रहें, लिबर्टी है आपके पास कि आप कोई भी प्रोफेशन करें, तो ये सब लिबर्टी है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन आता है कि फ्रेटर्निटी का एम क्या है, प्रमोटिंग विच एस्पेक्ट। तो फ्रेटर्निटी का मतलब ये क्या है कि बंधुत्व को बढ़ावा देना, यानी इंटीग्रिटी ऑफ द नेशन, राष्ट्रीय अखंडता को बना के रखना, यही अपने आप में एक फ्रेटर्निटी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट आता है कि which three words were added to the preamble by the forty second amendment. तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा प्रस्तावना में कौन से तीन शब्द जोड़े गए थे? तो वो तीन शब्द क्या थे? क्या वो सोशलिस्ट सेक्युलर इंटीग्रिटी थे, यानी कि समाजवादी धर्मनिरपेक्ष अखंडता, जस्टिस इक्वालिटी लिबर्टी यानी कि न्याय समानता स्वतंत्रता, डेमोक्रेसी सोवरेनिटी रिपब्लिक लोकतंत्र संप्रभुता गणतंत्र, और फ्रेटर्निटी इंटीग्रिटी और जस्टिस। तो इन तीन में से कौन से शब्द ऐसे थे? तो वो थे सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। भारत इन चीज़ों को फॉलो तो करता ही था, लेकिन 1976 में जिस टाइम पे पूरे देश के अंदर इमरजेंसी का दौर चल रहा था, इंदिरा गांधी की जो गवर्नमेंट थी, इंदिरा गांधी जी की, तो उन्होंने उनके द्वारा पूरे देश में इमरजेंसी लगाई हुई थी और 1976 में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, जिसके अंदर प्रियम्बल के साथ भी छेड़छाड़ की गई और उसमें तीन शब्द, चाहे वो सोशलिस्ट हो, सेक्युलर हो, इंटीग्रिटी हो, इसको एक स्पष्ट रूप में लिख दिया गया, एक्सप्लिसिट करके लिख दिया गया। पहले ये शब्द इम्प्लिसिट थे, यानी कि ऐसा था कि ये भारत ऐसी चीज़ें फॉलो करता था लेकिन उसमें साफ-साफ नहीं लिखी गई थी, अब ये साफ-साफ लिख दी गई है। Next question, question number 39 आता है कि what does the word integrity signify. तो अखंडता का मतलब क्या है? तो अखंडता का मतलब क्या है कि कंप्लीट इकोनॉमिक कंट्रोल, यानी कि पूर्ण तरह से आर्थिक नियंत्रण होना चाहिए क्या। Unity and harmony among all citizens, सभी नागरिकों के बीच एकता हो और सद्भाव हो। प्रमोशन ऑफ रीजनल आइडेंटिटीज, नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है कि क्षेत्रीय पहचान को बढ़ावा देना। डोमिनेंस ऑफ मेजॉरिटी ग्रुप्स, बहुसंख्यक समूह का प्रभुत्व होना, भारत ऐसा कभी नहीं करेगा। इंटीग्रिटी का मतलब है unity and harmony among all citizens. Integrity का मतलब क्या है कि सभी नागरिकों के बीच में एकता हो। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो है प्रियम्बल में वो किस टाइम हुआ, कब, कौन से साल में हुआ, मैं कई बार बोल चुका हूँ, 1976 में। 1976 के अंदर ये अमेंडमेंट हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फर्स्ट कहता है कि why was socialist added to the preamble. Socialist शब्द का जो एडिशन था प्रियम्बल में वो क्यों हुआ? To align with the ideals of equality and welfare, समानता और कल्याण के आदर्शों के साथ, अ, सरिखित करने के लिए। टू प्रमोट प्राइवेट इंडस्ट्रीज, नहीं, सोशलिस्ट से प्राइवेट इंडस्ट्रीज को कैसे प्रमोट करेंगे। टू अडॉप्ट मार्क्सिस्ट प्रिंसिपल्स, तो ये हो सकता है आंसर, लेकिन बहुत मुश्किल है कि मार्क्सवादी सिद्धांतों को अपनाने के लिए। To remove democracy from governance, नहीं है, डेमोक्रेसी को क्यों हटाएंगे, डेमोक्रेसी तो आज भी है। तो इसका जो मोस्ट प्रोबेबल आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए ही है, to align with the ideals of equality and welfare. Question 42 आता है कि which political leader was instrumental in implementing the forty second amendment. तो अभी मैं बोल रहा था उसके लिए आपके सामने कि इंदिरा गांधी गवर्नमेंट थी उस टाइम पे, तो इंदिरा गांधी जी जो है उसका आंसर है बी इंदिरा गांधी। फिर क्वेश्चन नंबर 43 आता है कि which case declared that the preamble is not a part of the constitution. तो कौन सा केस ऐसा था जिसने ये कहा कि प्रस्तावना कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है? तो बेरूबारी यूनियन केस था 1950 1960s का। तो बेरूबारी यूनियन केस जो है वो ये कहता है कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं था। फिर 1973 में केशवानंदा भारती केस ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी रूलिंग बदली और अपने केस, अपनी रूलिंग को बदलते हुए उसने 1973 में केशवानंदा भारती केस में वर्सेस स्टेट ऑफ केरला का जो केस चल रहा था उसमें अपनी गलती को स्वीकार किया और कहा कि नहीं, preamble is a part of the constitution of India. और प्रियम्बल को जब पार्ट बना दिया गया तब उसको पहली बार 1976 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से प्रियम्बल को भी अमेंड किया गया। क्वेश्चन नंबर 44 आता है कि which case overruled the Berubari decision. तो बेरूबारी का डिसीजन किस केस ने ओवर रूल किया, ये जो मैं अभी डिस्कस कर रहा था आपसे, and stated that the preamble is a part of the constitution, Kesavananda Bharati case. फिर इज द प्रियम्बल जस्टिसिएबल, क्या प्रियम्बल जस्टिसिएबल है? तो नहीं। प्रियम्बल का अगर उल्लंघन होता है तो क्या आप कोर्ट में जा सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं जा सकते।
The preamble serves as what for interpreting the constitution. तो प्रियम्बल किस तरह से हेल्प करता है, यानी कि प्रस्तावना संविधान की व्याख्या करने के लिए क्या कार्य करती है? क्या एक बाइंडिंग लॉ है, बाध्यकारी कानून है कि नहीं? ऐसा तो नहीं है। गाइडिंग प्रिंसिपल है क्या? हाँ, ये हो सकता है। एनफोर्सेबल डायरेक्टिव है? नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। तो एक गाइडिंग प्रिंसिपल है, मार्गदर्शक सिद्धांत है, यानी कि जो संविधान के प्रस्तावना में, प्रियम्बल में लिखा गया है, सरकार जब कोई कानून बनाए तो उस चीज़ का ध्यान रखे कि प्रियम्बल के अंदर क्या-क्या चीज़ें लिखी गई हैं और उसके ऊपर एक पॉजिटिव वे में हमें काम करना है। क्वेश्चन नंबर 47 कहता है कि which case called the preamble the identity card of the constitution. किस केस ने प्रियम्बल को एक संविधान का पहचान पत्र उसके रूप में कहा गया? तो एल आई सी ऑफ इंडिया का केस हुआ था। तो एल आई सी के केस में प्रियम्बल को identity card of the constitution कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 48 कि how many times has the preamble have been amended. तो प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किया गया है? एक बार, मात्र एक बार 1976 के 42वें संविधान संशोधन से प्रियम्बल में एक बार चेंज किया गया है, उसके अलावा अब तक चेंज नहीं किया गया। तो बी ऑप्शन जो है इसका 1, वो इसका सही जवाब है। और अगर कोई 1976 से पूछे तो, या ये पूछ ले कि केशवानंद भारती केस जब आया तब तक प्रियम्बल में कितनी बार अमेंडमेंट हुआ है, तो तब तक प्रियम्बल में कोई भी अमेंडमेंट नहीं हुआ था, 0 टाइम्स अमेंडमेंट हुआ है। क्वेश्चन नंबर 49 कहता है कि which fundamental value is not explicitly mentioned in the preamble. तो कौन सी फंडामेंटल वैल्यू ऐसी है जो स्पष्ट रूप से प्रस्तावना के अंदर मेंशन नहीं है, उल्लिखित नहीं है? तो वो है इंटीग्रिटी तो है, सोवरेनिटी भी है, फेडरलिज्म नहीं है, डेमोक्रेसी भी है। तो फेडरलिज्म इसका आंसर हो गया। भारत का एक फेडरल स्ट्रक्चर तो है अप टू सम एक्सटेंट, लेकिन वो फेडरलिज्म भारत के प्रस्तावना में साफ-साफ तौर पर नहीं लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर 50 देखते हैं, इस वीडियो का आखिरी सवाल देखते हैं, उसके बाद कुछ और क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। तो idea of the preamble in the Indian constitution was inspired by which country. तो किस देश के संविधान से प्रेरणा लेते हुए भारतीय संविधान में भी प्रस्तावना को रखा गया है? यूएसए, यूएसएसआर, यूके या फिर फ्रांस? तो यूएसए। तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, अमेरिका का जो, अ, कॉन्स्टिट्यूशन है उसका जो, अ, प्रियम्बल है उसको देखते हुए भारतीय संविधान में भी प्रियम्बल को लिया गया है। तो गाइज ये थे बहुत ही इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन इस वीडियो के। I hope कि आप लोग यहाँ तक बने रहे होंगे। जो भी यहाँ तक बना रहा होगा उम्मीद करते हैं कि उनका सिलेक्शन बहुत जल्दी से जल्दी होगा। सभी क्वेश्चंस आपने देखे होंगे, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी आपको डाउट आता है तो ज़रूर से ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछिए, और आपको किसी और टॉपिक पे वीडियोस बनवानी है तो उसको भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइए। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and bye bye.